Rishi Sunak जी ने अपनी लीडरशिप कैंपेन में कहा था कि चाहे जो भी करना पड़े I will try to make the Rwanda plan work. इन्होंने कहा I will do whatever it takes to make the Rwanda plan work as prime minister, that is what I will deliver. Not just Rishi Sunak बल्कि Suella Braverman ने भी यहां पर कहा था कि I would love to have a front page of the Telegraph with a plane taking off to Rwanda, that's my dream, it's my obsession. ये जो Rwanda प्लान है इसके तहत बेसिकली ये लोग असाइलम सीकर्स को Rwanda में डिपोर्ट करना चाहते हैं। Not just this, Rishi Sunak के द्वारा जिस इमिग्रेशन मैनिफेस्टो को सपोर्ट किया गया है उसमें उन्होंने कहा है that they want to establish the immigration controls, they want to end the freedom of movement, और ये केवल हाई स्किल्ड वर्कर्स को अट्रैक्ट करना चाहते हैं uk की इकोनॉमी के लिए। ये लो स्किल्ड वर्कर्स जो हैं उनके आंकड़ों को कम करना चाहते हैं and we will ensure that the British people are always in control. ये वाले सारे के सारे स्टेटमेंट्स दिए गए हैं rishi sunak जी के द्वारा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो, अभी तक हम लोग देख रहे थे कि Suella Braverman है जो कि hardcore anti-immigrant है, लेकिन अब हमें यह समझ आ रहा है कि rishi sunak भी यहाँ पे इमिग्रेशन के सख्त खिलाफ हैं। इनफैक्ट वो भी hardcore anti-immigrant खुद हैं। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे ये वाली खबर सामने आई है फर्स्ट पोस्ट की that Indians should not get very excited because Rishi Sunak is hardcore anti-immigrant conservative member. So बात करेंगे कि what are the various factors जो कि इस चीज को सपोर्ट करते हैं, इस आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करते हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए telegram channel के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा कि testbook की सेल के कुछ ही घंटे बाकी हैं। अगर आप लोग परचेज नहीं किया है अभी तक तो परचेज कर सकते हैं in only 18,900 using my coupon code Anirudh. इसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ऑल राइट, सो अभी तक क्या हुआ है कि जब से ये मालूम पड़ा है कि rishi sunak जो है वो uk के पीएम बन चुके हैं, इंडियंस ने पर्टिकुलरली इसको बहुत ही ज्यादा welcome किया है, इस उम्मीद में कि rishi sunak जी के आने के बाद जो india और uk के संबंध हैं इसमें हमें काफी ज्यादा जो है उछाल देखने को मिलने वाला है, काफी हमें इसमें और ज्यादा स्ट्रॉन्गर टाइज देखने को मिलने वाले हैं। बल्कि उनकी ये भी उम्मीद है कि इंडियन इमिग्रेंट्स को लेकर भी जो ब्रिटेन की पॉलिसीज हैं वो भी बदलने वाली हैं। इनफैक्ट इनकी कई सारी वीडियोस भी यहाँ पे वायरल हुई हैं। एक वीडियो ये थी जिसमें दिखाया गया था कि किस तरीके से ये वहाँ पे काउज की पूजा कर रहे हैं। एक वीडियो ये थी जिसमें दिखाया गया था कि वो अपने जो डाउनिंग स्ट्रीट है उसके बाहर दिया को जला रहे हैं। बल्कि एक वीडियो ये भी थी जिसमें दिखाया गया था कि वो भगवत गीता के ऊपर जो है उसका शपथ वो ले रहे हैं, राइट, उसके थ्रू वो ओथ ले रहे हैं। तो ये चीज जरूर सही है कि सुनाक जो है वो एक प्रैक्टिसिंग हिंदू हैं और वो एज हिंदू जो भी रिचुअल्स हैं, जो भी सेरेमनीज हैं उनको परफॉर्म करते हैं, लेकिन at the same time that does not make him an Indian. इसके पीछे कई सारे फैक्टर्स हैं। हम अगर डायरेक्टली फैक्टर्स की बात करें, पहला फैक्टर जो कि इस चीज को सपोर्ट करता है वो ये है कि वो एक हार्डकोर टोरी मेंबर हैं। टोरी मेंबर यानी कि जो uk की कंजर्वेटिव पार्टी है उसके एक हार्डकोर सदस्य हैं, जिन्होंने ब्रेग्जिट कैंपेन को बहुत ही ज्यादा वॉसिफेरसली सपोर्ट किया था in order to keep the foreigners out. उनका उस टाइम पर भी यही मानना था कि हमें ब्रेग्जिट करना चाहिए, हमें जो है फॉरेनर्स को बेसिकली uk में नहीं आने देना चाहिए। आपको बता दें कि आज से कुछ महीने पहले की बात है जब uk की जो होम सेक्रेटरी थी जिनका नाम था प्रीति पटेल, जो कि अगेन इंडियन ओरिजिन की ही थी, उन्होंने यहां पर एक प्लान को प्रपोज किया था ये कहते हुए कि जो भी यहां पे इमिग्रेंट्स आते हैं उनको हमें डिपोर्ट करना चाहिए टू Rwanda. ये आपके सामने है, ये प्रीति पटेल जी हैं जिन्होंने इस प्लान को अनाउंस किया था, UK Rwanda migration and economic development partnership. अगर आप Rwanda के बारे में नहीं जानते, ये एक बहुत ही छोटी सी कंट्री है जो कि आपको अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में देखने को मिल जाती है। और सुनाक ने इन हिज लीडरशिप कैंपेन ये कहा था कि चाहे जो हो जाए, I will do whatever it takes to make the Rwanda plan work, यानी कि क्लियरली वो इस Rwanda प्लान को सपोर्ट करते हैं, इमिग्रेंट्स को वो uk में नहीं आने देना चाहते बल्कि उनको डिपोर्ट करना चाहते हैं to the African country of Rwanda. यहां पर भी आप देख पाएंगे ये खबर सामने आई थी, new UK PM is a strong believer in the Rwandan deportation scheme. और सेकेंडली जो एक इनका मैनिफेस्टो था, जो कि इनका इलेक्शन मैनिफेस्टो था, उसमें यह घोषित किया गया था कि ये इमिग्रेशन के ऊपर कंट्रोल करना चाहते हैं। और जब सुनाक पीएम बन गए तो जो इनके पीएम ऑफिस के स्पोक्स पर्सन है, जो उनके पीएम ऑफिस के जो प्रवक्ता है, उन्होंने कहा कि Rishi Sunak is committed to ensuring we have control over our borders and public rightly expects us to control immigration and have a system that works best for the United Kingdom. यहां पर आप देख पाएंगे उन्होंने ये भी कहा कि इन इमिग्रेशन कंट्रोल्स के माध्यम से हम लोग फ्रीडम ऑफ मूवमेंट को एंड करना चाहते हैं और हम लोग ये एक्सपेक्ट करते हैं कि केवल हाई स्किल्ड वर्कर्स को uk में इन्वाइट किया जाए जो कि हमारी इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और रही बात लो स्किल्ड वर्कर्स की, उनके नंबर्स को हम लोग कम करना चाहते हैं। और तीसरा सबसे बड़ा फैक्टर जो कि सपोर्ट करता है इनकी anti immigration स्टांस को, that is the shocking reappointment of the former home secretary Suella Braverman, जिन्होंने ओपनली इस चीज को, इस चीज के खिलाफ कहा था कि वो india uk एफटीए के खिलाफ हैं, बल्कि उन्होंने कहा था कि I have concerns about having an open border migration policy with India because I don't think that's what people voted for with Brexit. उन्होंने बल्कि स्टेटमेंट्स ये भी दिए कि मैं तो यहां पर, अ, इंडियंस जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी वीजा बढ़ाने के खिलाफ हूं, और उन्होंने ये भी कहा था कि इंडियंस ही हैं जो कि अपनी स्टे को ओवरस्टे करते हैं और वीजा नॉर्म्स का वायलेशन करते हैं। और उन्हीं के द्वारा दिया गया एक स्टेटमेंट है जो कि ये कहता है कि I would love to have a front page of the Telegraph with a plane taking off to Rwanda.
That's my dream, it's my obsession. वो भी बेसिकली Rwanda का जो प्लान है उसको सपोर्ट करते हैं। और उन्होंने साथ में ये भी कहा कि उनकी ये उम्मीद है कि जितने भी इमिग्रेंट्स हैं उनका जो नंबर है उसको कम किया जाए from the current level of two lakh thirty nine thousand to only tens of thousand. उन्होंने कहा कि नाइंटीज़ में जब मार्गरेट थैचर पीएम थी उस टाइम पे इमिग्रेशन जो है वो टेंस ऑफ थाउजेंड्स पे थी। जो जब डेविड कैमरन थे उन्होंने भी यही कहा था कि टेंस ऑफ थाउजेंड्स होनी चाहिए, तो इन्होंने कहा कि मैं भी उसी चीज़ की उम्मीद कर रही हूं और उसी चीज के लिए मैं काम भी कर रही हूं। That would be my ultimate aspiration, but we have got to take it slowly and we have got to go incrementally. Clearly यहाँ पे सारे के सारे फैक्टर्स इसी चीज की तरफ दर्शाते हैं कि rishi sunak जिन्होंने अपॉइंट किया है Suella Braverman को भी, तो वो भी एक तरीके से anti-immigrant immigration स्टांस ही रख के बैठे हुए हैं। बल्कि अगर आप देखें तो Suella Braverman की जो अपॉइंटमेंट थी, जो री अपॉइंटमेंट थी, उसकी काफी आलोचना rishi sunak की uk में भी करी गई थी। लेबर पार्टी के एमपी क्रिस ब्रायंट ने कहा था कि ब्रेवरमैन की जो री अपॉइंटमेंट है, it does not show integrity, competence, professionalism और sensible politics, it's just cynical manoeuvring, this PM is no better than the last two. और अगर आप देखें तो इन्होंने जो पहले लिज ट्रस की सरकार में जो इंटरनेशनल ट्रेड के लिए जो, अ, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं केमी बैडोनेक, इन्होंने जिन्होंने कहा था कि india को कुछ भी फ्री में नहीं मिलेगा, उनको भी वापस लाया गया है। वही फिलहाल india uk के बीच में जो चल रहा एफटीए है उसको ओवरसी कर रही हैं। इन्होंने स्टेटमेंट दिया था, what we should not pretend is that we are doing a full universal liberalisation of every single thing that can possibly be done and create a single market and freedom of movement with India. That's not what we are doing with every single trade deal, there is give and take. तो क्लियरली इनका जो कैबिनेट है वो भी उसी चीज को दर्शाता है कि जो इनका anti-immigration स्टांस है वो अभी भी बरकरार है। और कुछ कुछ फैक्टर्स आपके सामने मैंने अभी बताए, क्योंकि खुद भी वो रवांडन प्लान को सपोर्ट करते हैं, तो it clearly goes on to show कि वो भी कितना ज्यादा hardcore anti-immigrant स्टांस यहाँ पे रख के बैठे हुए हैं। आप लोग क्या सोचते हैं इस डेवलपमेंट के बारे में और इस स्टांस का क्या इंपैक्ट होने वाला है india uk एफटीए के ऊपर, उसके बारे में अपनी राय डेफिनेटली हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूंगा कि testbook की SuperCoaching में अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो डेफिनेटली चेक इट आउट। इसमें आप एक सिंगल सब्सक्रिप्शन के माध्यम से india के टॉप लेवल के इंस्टीट्यूट्स से अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। साथ ही में इसको आपको हमारे द्वारा कोर्सेज भी अवेलेबल करवाए जाएंगे और ये सभी चीजें आपको मिल रही हैं मात्र अठारह हजार नौ सौ रुपए में अगर आप लोग मेरा कूपन कोड anirudh यूज करते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.